नमस्कार आप देख रहे हैं मित्रांचों का पहला डिजिटल न्यूज नेटवर्क न्यूज टूडे दर्भंगा खबरों का खजाना समेटी आपके साथ में हुसंतू जा सुरुवाद हेड्लाइन्स के प्रायोजक है दग्रू सेट ज्वेलर्स जीम रोड नियर रेडियो इस्टेशन दर्भंगा रोटी शोटी वन स्टेप अहेड अ मल्टी कुसन फैमिली रेस्टोरेंट विथ हाईजिनिक कीचेन असोका कॉंप्लेक्स राजकुमार गंज दर्भंगा मेडिकल इवम इंजीनेरिंग परिक्षाओं के लिए सर्व स्रेश्ट सिक्षकों में शुमार फिजक्स गुरू केके सरद्वारा स्वंचालित आईडियल पात नाका पांच उमा सिनमा के सामने दर्भंगा खाने का स्वाद अलग अंदाज दर्भंगा का पहला आईएसो प्रमानित होटल इवम रेस्टोरेंट स्वादिस्ट मल्टिकुजन फैमिली रेस्टोरेंट वीटु मॉल मिर्जापुर्चोग दर्भंगा हर आयोजन के लिए एसी विवाभवन पूर्ण साज सज्जा और मॉडर्न फैसलिटी के साथ आईएसो प्रमानित मेट्रो आईविएफ सेंटर बाकरगंज लहिरिया सराय दर्भंगा उत्तर बिहार का पहला एवम बिहार का उच्चतम सफलता दर्वाला आईविएफ सेंटर डॉक्टर रुही यास्मीन ने संतान रोग विशेशक्या कोरोना संकट काल में घर बैठे करिये पढ़ाई डिजिटल तरीके से वह भी लाइव क्लास के द्वारा डैनमिक फिजिक्स एडुकेशन बाई फिजिक्स गुरू डॉक्टर जीपी सिंग भव्य सुभारंव 21 अक्टूबर को न्यू अजंता स्वीट्स एंड कैटरर्स भंडार चौक दार्जिलिंग पब्लिक स्कूल कबीर्चक दर्भंगा दार्जिलिंग के सिक्षकों दारा संचालित नर्सरी से 10 वी तक इंगलिस मेडियम का उत्कृष्ट विद्याले आपका पसंदीदा ब्रेंड आनंद बेकर्स एवं पेउर विज रेस्टोरेंट साल्ट एंड पीपल तावर चौक दर्भंगा हर आइटम हाईजिनिक किचन एवं सेफ्टी मिजर के साथ तैयार कोरोना ने ली बिहार के एक सीनियर आईपियस आफिसर की जान पूर्णिया रेंज के आईजी की दुखत मौत पटना इंस में चल रहा था इलाज डर्भंगा में भी रहे थे डियाईजी के पदपर सिंगवारा थाना चेतर के सनहपुर में चली गूली एक खायल एक आरोपी गिरफतार लहेरिया सराय थाने के पुलिस ने जमीन के नाम पर धोखादाड़ी कर लंबे समय से फरार चल रहे आरोपी को किया गिरफतार इवियम रिसीविंग के लिए दिया गया प्रसिक्षन मतदान के लिए सभी तैयारी करने का निर्देश 23, 27 और 31 अक्टूबर को प्रचार व्याय की गनना अभ्यर्थी को अपने व्याय लेखा का करना होगा निरिच्छन बिहार में कोरोना के 1,152 नए मरीज आगड़ा 2,4,000 के पार टूटर लेक्टिव केस 11,706 दर्भंगा में भी बढ़ी संख्या मिले 7 नए पॉजिटिव केस उदित ने पेश की मानवता की मिसाल नवरात्र के ब्रत में सहनाज को दिया खून नौजवानों ने चलाया मतदाता जागरुकता अभियान वोट देने की अपील ग्रे मैटर के विद्यार्टियों ने फिर मारी बाजी नीट 2020 में लहराया सफलता का परचम शार्दिय नवरात्र के दूसरे दिन सक्ति के अधिशात्री देवी मादूर्गा के ब्रह्मचारिनी को रूप की हुई आराधना फेश्टिव सीजन शुरू बाजार को बाउंस बैक की उमीद दगरुस एट जेलर्स में 17 नवंबर तक के लिए खास उफर और रंग कर्मी अरुन कुमार का निधन विद्यापती सेवा संस्थान ने जताया सो आप इस सभी खबरे दिखाएंगे आपको विस्तार से बस थोड़ी ही दे शिक्षक सहित समाज को मिल जाएगी संजीवनी नेक नियत से चमक रही जैशंकर की जीवनी दर्भंगा सिक्षक निर्वाचन छेत्र से सिक्षक हित के लिए लगातार आवाज उठाने वाले समविदन सील प्रत्यासी डॉक्टर जैशंकर जाको प्रथम वरियता का मत देकर विजाई बनाएं चिंतन और चरित्र से स्वर्गिय वासुदे बाबू का एक मातर विकल और समाचारब विस्तार के साथ कोरोना ने लिए बिहार के एक सीनियर आईपियस आफिसर की जान पूर्णिया रिंज के आईजी की दुखत मौत पटना इम्स में चल रहा था इलाज दरभंगा में भी रहे थे डियाईजी के पत पर कोरोना से बिहार के एक सीनियर आईपियस की मौत पटना इम्स में चल रहा था इलाज पटना से यह दुखत खबर है जहां पूर्णिया रिंज के आईजी विनोध कुमार की मौत कोरोना से होने की खबर है जानकारी के मताबिक आईजी विनोध कुमार कोरोना संक्रमित हो गए थे जिसके बाद उनकी हालत नाजुक होती जा रही थी आईजी विनोध कुमार को इलाज के लिए पटना एम्स में दो दिन पहले भर्ती कराया गया था लेकिन शनिवार देर रात आईजी विनोत कुमार कोरोना से जंग हार गए उनके निधन की खबर मिलते ही बिहार के पुलिस विवाग साहित तमाम लोगों में शोक की लहर दोड़ गई दो दिन पहले ही कोरोना से बिहार सरकार के एक मंत्री कपिल देव कामत की मौत हो गई थी और इसके बाद आईजी विनोत कुमार कोरोना की चपेट में आकर अपनी जान गमा बैठे दरभंगा के सिंगवाळा थाना चेतर दरगत सनापुर गाओं में चली गोली एक घायल 12 घंटे के अंदर पुलिस ने उद्भेदन कर एक आरूपी को किया गिरफतार शनिवार की साम सिंगवारा थाना चेतर के संजय मिश्रा के दरवाजे पर अवस्तित किराना दुकान के पास पांच की संख्या में आरोपी किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए एक अठा हुए थे जहां किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई उसी दोरान गोली बारी में नवीन मिश्रा को पेट में गोली लग गई जिससे वह घायल हो गए उनका इलाज DMCH में अभी भी चल रहा है, उनके पेट में गोली अब तक फंसी हुई है फिलहाल डॉक्टर के अनुसार नवीन मिश्रा खत्रे से बाहर बताये जा रहे हैं SSP बाबुराम के निर्देश पर सुटी SSP एवं सदर SDPO अनोज कुमार के नित्रुत में सिंगवाडा कमतौल सिमरी थाना की पुलिस ने एक टीम का गटन किया पुलिस ने आरोपित सिंगवाडा थाना चेत्र के सनापूर निवासी राकेश मिस्रा उर्फ लालू को गिरफतार कर लिया वहीं चंद्रिका मिस्रा के पुत्र सुमित मिस्रा, ललन मिस्रा के पुत्र राकेश मिस्रा, संजे मिस्रा और लालू, स्वर्गिय भुवनेश्वर साह के पुत्र जपन सा सभी एक ही गाउं सनापूर के रहने वाले हैं सीटी एसपी ने बताया कि अन्य फरार आरोपियों की गिरफतारी के लिए चापे मारी की जा रही है जल्द ही वे लोग पुलिस की गिरफत में होंगे जिस रिवॉल्वर से नवीन मिश्रा को गोली मारी गई है पुलिस अब तक उसे बनावंद नहीं कर पाई है राकेश मिश के खिलाब जिले के किसी अन्य फाने में मामला दर्ज है या नहीं इसकी तैकिकात की जा रही है वोहीं ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि सभी आरोपी शराब कारोबार में लिप्त हैं हाला कि पुलिस हर पहलू पर जाच कर रही है सिंग्वारा की घटना है कल शाम में साम करीकता ब्रीव जाड़े पांच-छे वजे एक सुछना मिली थी कि सहर पुल ग्राम गाउं में कुछ लोग पांच-छे लोगी कठा हुए हुए है जगा और इसी घटना के फिराक में हैं सुछना पर ठाना प्रहारी उस जगध जा लेह थे तो वहां पर गोली चलने की सुछना मिली मिल ए जानकारी मिली और इसे लेकर लोग इलाज पिले चले गया क रह्तना की तहक कात के लिए कर आज अगजने वहां पे इकठ्या हुए थे और हधियार के साथ भोलने का काम करता है और उसी खोलने के करम में एक वेक्ति के द्वारा जो है सुमित मिष्रा के पिस्टल से फायर कर दीगा उसी वज़े से एक वज़े से एक वेक्ति जखने हुआ है जिनका नाम नवीन मिष्रा है लाजरत हैं, DMC चुबिखे एक वेक्ती की गिरफतारी हुई हूए रात्री में जो टीम एकमनी थी तिजिऄ द्लॉड राकिश मिस्रा ओर्फ लालू गजराम सहनापूर के हैं उन्ती गिरफतारी हुई है और श्चे-चार रह गए है उन्ती गिरफतारी की जाएगी इस समद म देखा जा रहा है और प्राधिकितिया समित हानों से कठा की जा रही है इनके बिलकुल तभी वहां पे इस प्रकार से एक जो है रगन्यास्त्र का परियोग वहां पे किया गया प्रामद्गिये भी कुछ नहीं हो पाई अगटनासल से चोकि यह लोग वहां से तुरत जैसे यह फाईरिंगों इसके बाद इस लोग वहां से भाग खड़े हो और उनके जो जखनी है नवीन बिश्रा उनके बड़े भाई और यह सब उनके परिजन उनको लेके इलाज़ की लिखे लहरियास राय थाने के पुलिस ने जमीन के नाम पर धोखा दड़ी कर लंबे समय से फरार कि देर सामगिर अरफतार कर लिया निवासी बताये जाते हैं उन पर जमीन खरीद बिक्री को लेकर धोखा दड़ी कर रुपए ठकने का आरोप है थाना दक्ष एचन सिंग ने बताया कि मुहमद रिज्वान पर थाने में कांट संख्या 138-2020 दर्ज था जो लंबे समय से फरार चल रहा था पूछता आज के बाद उसे न्याई खिरासत में भेजा गया है एवियम रिसीविंग के लिए दिया गया प्रसिक्षन मतदान के लिए सभी तैयारी करने का दिया गया निरदेश डीम ने निर्वाची पदादिकारियों को दिये कई निरदेश DMCH के प्रेक्षा ग्री में EVM रिसीविंग करने वाले कर्मियों एवं दर्बंगा के सभी दस विदान सभा निर्वाचन चेत्र के सम्मंधित निर्वाची पदाधिकारियों को जिला निर्वाचन पदादिकारी सजिलादिकारी दर्भंगा डॉक्टर त्याग राजा नेसम ने संबोधित करते हुए कहा कि पोल्ड इवियम रिसीव करना बहुत समवेदन सील कारी होता है इसलिए अच्छी तरह से इसका प्रसिक्षन प्राप्त कर लें सभी निर्दोसों का सही तरीके से अनुपालन करावे ताकि मतगन्ना के दौरान किसी प्रकार की कोई कठिनाई उत्पन्न न हो सके उन्होंने कहा कि 22 अक्टूबर को मलसी एलेक्षन 25 और 26 अक्टूबर को नवरात्र वद्द सहरा 28 अक्टूबर को पीम प्रोग्राम तथा 3 और 7 नवंबर 2020 को विदान सबा चुनाव है इसलिए समय बहुत कम है मतगन्ना की तैयारी के लिए भी समय नहीं बचेगा इसलिए सभी निर्वाची पतादिकारी मतदान के साथ साथ मतगन्ना की भी तैयारी करते रहें मतदामती थी के बाद एक दिन काउंटिंग पर्सनल को प्रसिक्षन दिया जाएगा उन्होंने कहा कि मतदान कर्मियों का सही डिस्पैच बहुत आवश्चक है दितिय चरण के मतदान के लिए 30 तारीक को जाइनिंग दिया गया है और तीसरे चरण के चुनाओ के लिए 5 तारीक को जाइनिंग दी गई है चुकि 50 प्रसत कर्मि को दोवारा डूटी मिल रही है इसलिए बीच में प्रसिक्षन देने का समय उपलब्द नहीं है उन्होंने कहा कि जिस इवियम में एक भी मत नहीं पड़ा हो उस इवियम को सेक्टर ओफिसर को वापस किया जाएगा सेक्टर ओफिसर उस इवियम को लेकर आएंगे जो वेर हाउस में जवा होगा उन्होंने कहा कि वजगरी के रिसीविंग काउंटर पर एबियम रिसीव कर उसे निर्धारी तिस्थल पर रखा जाए तो ता सभी पेपर की अच्छी तरह से जांच कर ली जाए रिसीविंग सेंटर पर सभी कागजों की अच्छी तरह से संधारन होना चाहिए उन्होंने कहा कि पिठासीन पदादीकारी के कागज में अगर कोई कमी हो तो उसे वहीं पर जाच कर दुरुस्त करवा लिया जाए मतगन्ना के समय कोई कमी नजर नहीं आनी चाहिए प्रपत्र सुत्रा एका मिलान एबियम से किया जाता है और वह सही होना चाहिए उन्होंने आसा जताई कि उपस्तित लोगों में से अधिकतर लोग पूर में भी अकाम किये हुए हैं इसलिए इस बार भी अकाम कर लेंगे उन्होंने सिक्षन के दौरान उपस्तित सभी निर्वाची पदादीकारी को कहा कि COVID-19 से सुरक्षा के लिए प्रियुक्त बायो मेडिकल वेस्ट के निस्पादन के समद में पूर में भी बताया गया है कि जो मदान कर्मियों को सामगरी दी जाएगी उसमें एक बड़ा पॉलिथीन भी दिया जाएगा जिसमें COVID-19 का बायो मेडिकल वेस्ट को रखकर उसे डस्ट मूइन में रखना है साथ ही इसके संग्रा के लिए गाड़ी और कर्मी रहेंगे 23, 27 और 31 अक्टूबर को प्राचार व्या की गणना अभ्यर्थी को अपने व्याय लेखा का करना होगा निरिच्छन 23, 27 और 31 अक्टूबर को प्राचार व्याय की गणना अभ्यर्थी को अपने व्याय लेखा का करना होगा निरिच्छन गरामीन विधानसबा छेतर निरवाचन छेतर के निरवाची पताधिकारी के द्वारा सभी अभ्यर्थियों को पत्र जारी कर सुचित किया गया है और विधानसबा 2020 के लिए चुनावी पर चार परसार पर किये जाने वाले व्याय की गणना के लिए डे टुडे एकाउंट्स का निरिक्षन प्रेक्षक की उपस्तिती में 23 सताई से वमेक 30 अक्टूबर 2020 को वानिजिकर अंचल कार्याले अबस्तित अब्यार्ति विया अनुस्रबन को सांग में किया जाएगा इसलिए उक्तितियों को कार्याले अबधी 10 बजे पुर्वाहन से 5 बजे अप्राहन तक उपस्तितो कर अपने लेक्षे का निरिक्षन करवा लेंगे ज्वेलरी की दुनिया का चमकता सितारा आभुसन जो चुरा लेंगे आपका दिल कैसा देखते हैं आप अपना कल क्योंकि हमारे पास है आपके लिए संभावनाओं से भरी दुनिया आइडियल पात नाका पांच के निकट उमा सिनमा के सामने दर्भंगा और प्रीमियर इंस्टूट फोर नीट जे एए मिन एडवान्स प्लस टू बोर्ट प्री फाउंडेशन 789 तेंथ एंड एंड एंट एसी के वी पी वाई ओलम पियार के के सरद्वरा संचले अपने बिजनेस को देजिए उंची गुडान हमारे साथ चांदनी कॉंपलिक्स मेन रोट मियर भगत सिंग चौक देना बैंक बिल्डिंग दर्भंगा जहां उपलब्ध है तेड़ हजार स्कॉार फिट का कॉमर्सियल स्पेस बैंक ऑफिस शोरूम सहित विबिन व्याफसा के लिए उप्योक्त अधिक जानकारी के लिए कॉल करें 98356-87786 केवल स्वाध ही नहीं महसूस कीजिए खास एहसास जो आपके हर फंक्षन को बनाएंगे यादगार केवल फैसन ही नहीं यह है आपका विश्वास साड़ी हाउस फैसन डेस्टिनेशन जामा मस्जित के सामने बाकर गंज लहेरिया सराय सारी सल्वार सूट लहेंगा चुन्नी एवं सभी प्रमुक कंपनियों के लेडी मेंस एंड किट्स वेर की फुल रेंज अब ऑनलाइन सेल आपके शहर दरभंगा में अतुल मोबाइल मौल टावर चौक पर ऑनलाइन कीमत पर ही लीजिए रेड्मी, MI के फोन, दरभंगा का एकमात्र शोरूम जहां सभी कंपनियों के स्मार्ट फोन, टैबलेट, मोबाइल फोन इसेसरीज, कंपनी के ऑनलाइन रे कोरोना ने ली बिहार के एक सीनियर IPS ऑफिसर की जान, पूर्णिया रेंज के IG की दुखत मौत, पटना इंक्स में चल रहा था इलाज, डरभंगा में भी रहे थे DIG के पदपर सिंगवारा थाना चेत्र के सनहपुर में चली गूली, एक खायल, एक आरोपी गिरफतार लहेरिया सराय थाने के पुलिस ने जमीन के नाम पर धोखादाड़ी कर, लंबे समय से फरार चल रहे आरोपी को किया गिरफतार इवियम रिसीविंग के लिए दिया गया प्रसिक्षन, मतदान के लिए सभी तैयारी करने का निर्देश 23, 27 और 31 अक्टूबर को प्रचार व्याय की गनना अभ्यर्थी को अपने व्याय लेखा का करना होगा निरिच्छन बिहार में कोरोना के 1,152 नए मरीज, आकड़ा 2,04,000 के पार, ट्रोटर लेक्टिव केस 11,706 दरवंगा में भी बढ़ी संख्या, मिले 7 नए पॉजिटिव केस उदित ने पेश की मानवता की मिसाल, नवरात्र के प्रत में सहनाज को दिया खून नौजवानों ने चलाया मतदाता जागरुकता अभियान वोट देने की अपील ग्रे मैटर के विद्यार्टियों ने फिर मारी बाजी नीट 2020 में लहराया सफलता का परचम शार्दिय नवरात्र के दूसरे दिन सक्ति के अधिशात्री देवी मादुर्गा के ब्रह्मचारिनी चुरूप की हुई आराधना फेश्टिव सीजन शुरूप बाजार को बाउंस बैक की उमीद दगरू सेट जेलर्स में 17 नवंबर तक के लिए खास उफर और रंग कर्मी अरुन कुमार का निधन विद्यापती सेवा संस्थान ने जताया सो बिहार में कोरोना के 1152 नएमरीज आंकड़ा 24,000 के पार टोटल एक्टिक केस 11,706 बिहार में कोरोना के 1152 नएमरीज आंकड़ा 24,000 के पार पहुँचा स्वास्त विभाग दोरा दी गई जानकारी के अनुसार सबसे अधिक पटना में 317, अररिया में 72, अरवल में 5, औरंगाबाद में 27, माका में 12, बेगुसराय में 13, भागलपुर में 64, भोजपुर में 18, बकसर में 4, दर्भंगा में 7, पूर्वी चंपारन में 47, गया में 12, गोपाल गंज में 27, जमूई में 11, जहनाबाद में 20, कैमूर में 5, कटिहार में 33, खगडिया में 6, किसन गंज में 21, लखी सराय में 9, मधेपुरा में 26, मदुबनी में 37, मुंगेर में 13, मुदफरपुर में 60, नालंदा में 29, नवादा में 11, पूर्णिया में 79, रोहतास में 32, सहरसा में 15, समस्तिपूर में 4, सारन में 36, सेखपूरा में 13, सीता मढ़ी में 8, सीवान में 15, सुपाल में 11, वैसाली में 28, और पस्चिम चंपारन में 15 नए मरीज मिले हैं, कुल 1152 नए मरीजों के मिलने से, बिहार में कोरोना मरीजों की संख्याथ 24,212 पर पहुंच गई हैं, हाला कि इन में एक्टिव केस 11,706 ही हैं दर्भंगा में भी बढ़ी संख्या मिले 7 नए पॉजिटिव केस स्वास्त विभाग दरा दी गई जानकारी के अनुसार, दर्भंगा में कोरोना के साथ नए पॉजिटिव केस मिले हैं, और इन साथ नए मरीजों के मिलने के साथ ही दर्भंगा में भी कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ गई है सामाजिक समरस्ता का नायाब नमूना, कमतौल निवासी उदित कुमार ने नवरात्र के वरत में रहते हुए जीवन रक्षक दर्भंगा के माध्यम से अपना खून लालवाग निवासी शेहनाज को बीमसीयस दर्भंगा बलड बैंक में दिया लोग आज हिंदो मुस्लिम तुष्टी करण के चक्कर में पड़े हुए हैं, सामाजिक सौहार्थ की बात तो करते हैं, लेकिन कितना निवाते हैं या सभी जानते हैं सामाजिक सौहार्थ का इससे बड़ा उदाहरन क्या हो सकता है जीवन रक्षक हमेशा और सहाय लोगों की मददगार साबित होती है, जिनके पास कोई रक्तदाता उपलब्द नहीं होता, वहां उनकी टीम खड़ी मिलती है आज कमतौल निवासी उदित राज ने माता की आराधना का बहुती सुका दनवव रक्तदान के माध्यम से दिया या जीवन रक्षक दरवंगा के सक्रिय सदस्य मयंक कुकरेजा के साथ भी जुड़े हुए हैं और समाज में सिक्षन देने का कारे करते हैं इनको प्रोच साहित करने के लिए सचिव धरम कुमार, विकास महसेट, रक्तवीर सचिन कुमार, विजय कुमार गौतम, प्रशांत रवी, उमेज प्रसाथ, संजीव सिंग, रोशन नायक, सुरज कुमार निशाद और सोनु कुमार उपस्तित हुए नौजवानों ने चलाया मतदाता जागरुकता अभियान, वोट देने की अपील नौजवानों ने निकाली मतदाता जागरुकता रैली, सबों से मतदान करने की की अपील दर्बंगा शहर के छोटी काजीपुरा करमगंज के नौजवानों ने मतदाता जागरुकता रेली का आयोजन किया जिसमें नौजवानों ने बढ़ चड़ कर हिशा लिया और लोगों को वोट की एहमियत एवाम उससे होने वाले बदलाओ के बारे में बताते हुए आने वाले साथ नवंबर को अधिक सधिक वोट देने की अपील की नौजवानों ने बैनर पोस्टर के साथ लोगों को जागरुक किया साथ ही साथ वोट देने की शपद भी ली जिसमें महबूब फैजी उर्फनदी मंसारी जमाल, हाफिज, मतलूब, जफर, शबू, अनवर, इत्यादिशा मिल थे ग्रे मैटर के विद्यार्थियों ने मारी बाजी नीट 2020 में लहराया सफलता का परचम फिर से मारी बाजी ग्रे मैटर अब प्रेमियर इंस्ट्यूट फर नीट खानका चौक दरभंगा के बच्चों ने फिर से नीट 2020 मेडिकल प्रवेस परिक्षा में लहराया सफलता का परचम निदेशक डॉक्टर अनिकेद कुमार श्रिवास्तव ने बताया कि ग्रे मैटर से लगबख सभी बच्चों ने क्वाइलिफाई किया है जिसमें सीमा कुमारी 630 माँक्स, कौस्तवराज 639 माँक्स, सिवम कुमार मंडल 616 मााँक्स, अनुराग सींग 600 माँक्स, राजन कुमार 1695 केटेगरी रैंक, मौहम Ned जावेद 1904 केटेगरी रैंक, मौहमد बाबू आलम 3000 केटेगरी रैंक लाकर अपने माता पिता गुरुजन एवं अपने सिक्षन संस्थान का नाम रोशन किया। डॉक्टर अनिकेत ने बताया कि 12 से अधिक बच्चों ने 580 अंक से जादा इसकूर किया और 9 से जादा विद्यार्थियों को सरकारी MBBS कॉलेज में दाखिला मिल जाएगा। माता पीता का कितना साथ रहा आपको आपकी स्पड़ाय हूं। बहुत साथ रिया हमेंसे। और क्रे मैटर में आपको कितना गाइदेंज मेला हूं। हर चीज का गाइडेंस मिलता था पढ़ाई सिल्ने के जो भी मजब कॉस्ट्विशन भी बताते थे सर, हर चीज सर को अनिकेश सर हो गया, प्रजवा सर जो कुछ इस पढ़ाते हैं और ये रूपक सर हो गया, सुभून सर हो गया और भी सुभून सर हो गया ग्रे मेंटर की एसी कौन सी खास बात रही जिसने आपको इस कामयाबी तक पहुंचा है सर लोग गयाइडेंस अच्छा करते थे और मेहनद भी करवा देते और टेस्ट भी लेते थे जिससे अच्छा गयाइडेंस जो बच्चे आपकी तरह करना चाहते हैं उनके लिए क्या मेसेज होगा हम यही कहेंगे कि सब महनत करें तो जरूर मिलेगा उन्हें विए मेरे जैसान अपको क्रेडिट किसको देना इसका मावी क्रेडिट हम सार अनिके सार जितने भी सार उनको देना चाहते ग्रेमेटर के और हमारे भाय हैं अमारे ममी पापा उन्होंने बहुत ज्यादा सयोग किया जय से हम पढ़ते थे तो इससमें मतलब कि दो बज़े रात में याधि हम चार करेंगे जय गन्दे की पढ़तेते थे जब जादा सयोग की हैं सब्सक्राय कितने गंडे की पढ़ाई से एका में मिली हो तेरह गंड़ जो बच्छे आपकी तरह करना चाहते हूं कि लिए क्या में अ मतलब कि हम सार जैया मतलब कि हम पर रहें तो रोज 5 घंड़ पढ़ता रोज पास गंड़ा पर आशा नहीं कि एक तिन आम 15 गंड़ा पर ले दूसरे दिन हम प्तिन गंड़ा पर चार गंड़ा पर आसा ना करें रोज परे फोरा थोरा लिगिम पर रे रोज सबसे पर दो आपने अफ दभ देंगे जो आमारी गिरे मैंटर में ना भी खाएंगा करना में बहुत अचा पार्षिंद है अच्छा मासूस कर रहा है वहत जो करते हैं ओकाषे तो आफान नहीं ठेकिल्द रहे हैं तुट मेतल को प्रवाद हैं। गुशा बैदोत बैदक कि बादो हैं, मैं के सह तो ध। गजशां तु के सह salary काषी में होना है। और मैकसिवलो दॉक्टर से, मैं खुद प्रोपेर्शन भाई दॉक्टर नहीं हूँ, तो हम लोग इस सीज को बेटर डिल कर पा रहे हैं कि कैसे मेडिकल इंटरेंस में, क्या पूछा गया, क्या पूछा जाएगा, एक्सपेक्टेड कट अप कह रहे हैं, इस सीज में हम लोग काफी एक्सपेरियंस हैं और बागी ही जो जो कावटेंसनल कोचिंग होते हैं, उसके मुत अभी कहने के हम लोग लोग बेटर इल कर बाते हैं और बेटर बच्चे को गाइट रपाते हैं, यहां के बच्चों में क्या पोटेंस हैं, मिथिला के बच्चों में ऐसा क्या हैं विर्ए प्र मिश्ट इम प्रस वाह पुर से शिर का इन दोगों ने सीन दो साल कर दो साल जम के महों कर बका चाहते हैं कि अच्हें प्रएजन उन तो यहां पंडिया शेमनी पर डूंटे कर दिंखmass हैं किई ग्रेमेंतर की किया खासियत है जो बच्चे ग्रेमेंतर में शरका सी जो प्रटली ओर इंटियेंड हैं जो जो इसस फेसे कर आ या रहिए जारिक। ग्रे मेंटर से कितने बच्चे इस बार अपियर हुए क्या कामिया भी करेशी हो रहा है। ग्रे मेंटर से 110 बच्चे अपियर हुए थे 110 बच्चे में अभी तक जो प्राब जानकारी हैं उसमें अल्मोस्ट सवी लों पॉलिफाई की कट्रॉस की हैं 600 बच्चों का आ रहा है 630, 639, 666 और 601 इचार टॉप हैं 580 से 600 के भी 67 बच्चे हैं और कुछ बच्चे कैटोग्री में तो टोटल मिला के साथ से आठ बच्चे को सरकारी कोवर्मेंट MBBS कॉलेज मिले की उमीद है पटनास आ है दो जिन पहले मना पटना दरवांगा आने का मौपा मिलाता देशे बीच में इसका रियर्ट है हमको भी बहुत अंतर सब कुछ हुए हम भी मार्केटिंग से मेरा MBA मेरा भी मतलब उदेश था कि गहर में कोई डप्टर है इस फ्रीड हो जाए इंजिनिर्श चेत्र हो था कि घर से निकल चुगा था लेकिन डप्टर के चेत्र में भी तो को नहीं आता यह पहला है इसका कदम है और वह इसने कामना करता है कि और भी घर से इस चेत्र में बचा लोग कामियावी मीज़ए इसे हमको भी अधिक कि अंधर से आड़ी पढ़ सकता है कि अधिके काम है अभी पर कैसे कितना पढ़ने में एक ऐसी रही है सुपस्थ बहुत में हिनत करें घर में बिना आपके दवा को भी तब लाए ने दवा को नहीं देते हैं में दवा को भी नहीं पर देते तो इस कोचिंग में ग्रे मैंटर में अड्मिशन करने का क्या होती है इसमें यहां तैयारी के लिए सर के पास अंगे जए कि कोई तो गाडले में शुप करेंगा तो सारफ नादर शो बहुत कोशिस की है अगाडले में बहुत अच्छी से इस कोचिंग की पढ़ाई से आप संतोस्त है निउस्टूडे पर खमने अभी और भी है वक्ते एक ब्रेक का है फर्म लटेंगे बिताइए फुर्सत के छन अपनों के संग दर्भंगा का पहला आईयसो प्रमानित होटल एवम रेस्टोरेंट स्वाधिस्ट मल्टिकुजन फैमिली रेस्टोरेंट वीटू मॉल मिर्जापुर दर्भंगा सभी विज नॉन विज आइटम्स के साथ इस्पेशल डिस की खोबियां हर आयोजन के लिए 500 लोगों की छमता वाला एयर कंडिशन विवाभवन पुन साज सज्जा और मॉडर्न फैसिलिटी के साथ महासे, टेक्स्टाइल्स, बाकर गंज, लहेरिया सराय, दर्भंगा, शूटिंग, शेटिंग, साडियां ही साडियां, लेडी सूट, लहेंगा चुन्नी और भी बहुत कुछ, बेटशीट एवं परदों की भव्य रेंज, खास आपके लिए कोरोना ने ली बिहार के एक सीनियर IPS ऑफिसर की जान, पूर्णिया रेंज के आईजी की दुखत मौत, पटना इंस में चल रहा था इलाज, डर्भंगा में भी रहे थे डी आईजी के पदपर सिंगवारा थाना चेतर के सनहपुर में चली गूली, एक खायल, एक आरोपी गिरफतार लहेरिया सराय थाने के पुलिस ने जमीन के नाम पर जोखादाड़ी कर, लंबे समय से फरार चल रहे है आरोपी को किया गिरफतार इवियम रिसीविंग के लिए दिया गया प्रसिक्षन, मतदान के लिए सभी तैयारी करने का निर्देश 23, 27 और 31 अक्टूबर को प्रचार व्याय की गनना अभ्यर्थी को अपने व्याय लेखा का करना होगा निरिच्छन बिहार में कोरोना के 1,152 नए मरीज, आकड़ा 2,04,000 के पार, ट्रोटर लेक्टिव केस 11,706 दर्भंगा में भी बढ़ी संख्या, मिले 7 नए पॉजिटिव केस उदित ने पेश की मानबता की मिसाल, नवरात्र के ब्रत में सहनाज को दिया खून नौजवानों ने चलाया मतदाता जागरुकता अभियान, वोट देने की अपील ग्रे मैटर के विद्यार्थियों ने फिर मारी बाजी, नीट 2020 में लहराया सफलता का परचम शार्दिय नवरात्र के दूसरे दिन सक्ति के अदिशात्री देवी मादूर्गा के ब्रह्मचारिनी शुरूप की हुई आराधना फेस्टिव सीजन शुरूप, बाजार को बाउंस बैक की उमीद, दगरुस एट जेलर्स में 17 नवंबर तक के लिए खास उफर और रंग कर्मी अरुन कुमार का निधन विद्यापती सेवा संस्थान ने जताया सो शार्दिय नवरात्र के दूसरे दिन सक्ति के अदिशात्री देवी मादूर्गा के ब्रह्मचारिनी सुरूप की हुई आराधना शार्दिय नवरात्र के दूसरे दिन सक्ति के अदिशात्री देवी मादूर्गा के ब्रह्मचारिनी स्वरूप की हुई आराधना मा ब्रह्मचारिनी दोनों करकमलों में अक्ष माला और कमंडलू धारन करती हैं वे सर्वस्रिष्ट ब्रह्मचारणी दुर्गा देवी हैं और भक्तों पर प्रशन होती हैं। महा सक्ति स्वरूपनी मा दुर्गा के शक्ति की महिमा पर प्रकास डालते हुए शास्त्रों में कहा गया है समस्त भूतों में सर्व रूप से सक्ति विद्यमान है शक्ति के बिना प्रानी सर्वदा शव के समान हो जाता है सक्ति एक ही है आराधकों के गुन कार्य भेद से उसके महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वती शिव विष्णू ब्रह्मा के समान धर्मा रूप हो जाते हैं। कहीं कहीं आध्यादेवी महालक्ष्मी को मानकर उन्हीं से काली लक्ष्मी और सरस्वती का प्रादुर्भाव माना गया है फेस्टिव सीजन शुरू बाजार को बाउंस बैक की उमीद दगरू सेट ज्वेलर्स में 17 नवंबर तक के लिए खास ओफर फेस्टिव सीजन शुरू तेवारों में बाजार को बाउंस बैक की उमीद दगरू सेट ज्वेलर्स में नवरात्र धंतेरस और दीवाली पर खास ओफर जीम रोड इस्ते दगरू सेट जोलर्स शोरूम में नवरात्री और आने वाले धनतेरस के साथ दीपावली के लिए खास ओफर का आयोजन किया गया है दगरू सेट जोलर्स के प्रोप्राइटर संतोस लाठ ने बताया कि यह अभी तक का सबसे खास और लुभावना ओफर है इसमें हॉल मार्क गोल्ड और चांदी के गहनों पर ओफर दिया गया है इस कॉम्बो ओफर के ताथ हॉल मार्क सोना और चांदी के गहनों की बनाई पर 20% की भारी छूट दी जा रही है यह ओफर 17 नमबर तक के लिए है धंतेरस की प्री बुकिंग भी शुरू हो चुकी है जिससे लोग अभी से धंतेरस की भीड से बचने के लिए गहनों की प्री बुकिंग कर रहे हैं इस फेस्टिव सीजन के लिए यहां पर खास तरह की डिजाइन भी लाई गई है यहां ग्राकों की शुविधाओं का खास ख्याल रखने की भी जानकारी प्रोप्राइटर ने दी है स्रील आठ ने बताया कि इस फेस्टिव सीजन के लिए यहां खास तरह की डिजाइन लाई गई है जिसमें साउथ की जुलरी डिजाइन को भी शामिल किया गया है त्योवारों को ध्यान में रखते हुए प्रतिष्ठान में हलके और भारी हर तरह के लेटेस्ट डिजाइन के गहने उपलब्ध है और रंग कर्मी अरुनकुमार का निधन विद्यापती सेवा संस्थान ने जताया सोक रंग कर्मी अरुनकुमार जा के निधन पर विद्यापती सेवा संस्थान ने जताया सोक आका अश्वानी दर्भंगा में वर्सों तक निभाया राम किसुन भाई का किरदार आकाश्वानी दरभंगा में राम किसुन भाई के किरदार को निभाने वाले अरुन कुमार जाकर निधन शनिवार की देराथ हिर्दयागाद से हो गया अभी हाल ही में रिलीज हुए मैथली सिनेमा मिथिला मखान में उन्होंने किसुन जी की भूमिका की थी जिसके काफी सराना हुई थी रविवार को उनके निधन की खबर आने के बाद विद्यापती सेवा संस्थान ने सोग जताया महासजेब ड्रकर वैदेनाच चौधरी बैजु ने अपने शोग संदेश में उनके निधन को संपुर्न मिथिला के लिए अपूर्निय च्छती बताते हुए कहा कि वे एक उत्कृष्ट रंग कर्मी होने के साथ चात बहतर इंसान और कुसल अधिवक्ता भी थे उनके निधन से रंग कर्मी मम कानून की बारीकियों को संजीदगी से जीने वाला कलाकार हमसे हमिशा के लिए जुदा हो गया ये धर तक के समाचार विदालेंगे आपसे नज़र एक बर फिर हेडलाइन्स पर कोरोना ने ली बिहार के एक सीनियर आईपियस आफिसर की जान पूर्णिया रेंज के आईजी की दुखत मौत पटना इंस में चल रहा था इलाज डर्भंगा में भी रहे थे डियाईजी के पदपर सिंगवारा थाना चेत्र के सनहपुर में चली गूली एक खायल एक आरोपी गिरफतार लहरिया सराय थाने के पुलिस ने जमीन के नाम पर जोखादाड़ी कर लंबे समय से फरार चल रहे आरोपी को किया गिरफतार इवियम रिसीविंग के लिए दिया गया प्रसिक्षन मतदान के लिए सभी तैयारी करने का निर्देश 23, 27 और 31 अक्टूबर को प्रचार व्याय की गनना अभ्यर्थी को अपने व्याय लेखा का करना होगा निरिच्छन बिहार में कोरोना के एक हजार एक सो बावन नए मरीज आकड़ा दो लाग चार हजार के पार टूटर लेक्टिव केस 11,706 दरवंगा में भी बढ़ी संख्या मिले साथ नए पॉजिटिव केस उदित ने पेश की मानवता की मिसाल नवरात्र के प्रत में सहनाज को दिया खून नौजवानों ने चलाया मतदाता जाग रुकता अभियान वोट देने की अपील ग्रे मैटर के विद्यार्थियों ने फिर मारी बाजी नीट 2020 में लहराया सफलता का परचम शार्दिय नवरात्र के दूसरे दिन सक्ति के अधिशात्री देवी मादूर्गा के ब्रह्मचारिनी शुरूप की हुई आराधना फेस्टिव सीजन शुरूप बाजार को बाउंस बैक की उमीद दगरू सेट जेलर्स में 17 नवंबर तक के लिए खास उफर और रंग कर्मी अरुन कुमार का निधन विद्यापती सेवा संस्थान ने जताया सो यदि अब इतक की खबरें इसके साथ ही दीजी अमेजा ज़त अगलिप शान में आपके चेत्र आसपास की इलाकियों और जिले की तमाम ताजा और नई खबरों को समेठे अपने सभी साय योगियों के साथ हम पुना होंगे हाजर तब तक के लिए निउस्टूड़े की पूरी टीम के साथ दीजे संतोस को विदा आप देखते रिए मितलांचल का पहला डिजिटल निउस नेटवर्क निउस्टूड़े दरवंगा पूरी टीम के साथ दीजे संतोस को विदा नमस्कार जै पूरी टीम के साथ जै